आप सभी ब्लॉक होकर आ चुके हो तो अब आप सभी ये खोज रहे होगे कि उसका Last Seen कैसे देखें, उसका डीपी कैसे देखें, उसका प्रोफाइल पिक्चर कैसे देखें, वो कब Online आ रहा है और कब ऑफलाइन जा रहा है, ये कैसे देखें। तो अब तो आप कुछ भी नहीं देख पा रहे होंगे, ना आपको उसका डीपी दिख रहा होगा, ना Last Seen दिख रहा होगा, ना ही Online दिख रहा होगा, सिर्फ उसका नंबर दिख रहा होगा। तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर एक ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जिस एप्लीकेशन की मदद से आप सभी उसका Last Seen देख सकते हो, उसका डीपी देख सकते हो और वो कब Online आया, कब ऑफलाइन गया, सब आप देख सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। और हाँ, एंड में मैं एक ऐसा पॉइंट बताऊंगा, अगर वो फॉलो नहीं होगा तो आप किसी का भी जो ब्लॉक कर दिया होगा उसका डीपी नहीं देख पाओगे। तो इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखिएगा, ठीक है। जैसा कि अभी आप सभी देख पा रहे होंगे कि मेरे पास तीन फ़ोन है। मैंने यहाँ पे दो फ़ोन में एक कॉन्टैक्ट का डीपी ओपन करके रख लिया हूँ। देख सकते हैं कि मेरा पहले फ़ोन का जो डीपी है वो दूसरे और तीसरे दोनों फ़ोन के अंदर साफ-साफ दिख रहा है। अब मैं यहाँ पे करता क्या हूँ कि मेरा पहला फ़ोन से बीच वाले फ़ोन को ब्लॉक कर देता हूँ और ब्लॉक करने के बाद इसके फ़ोन से जो मेरा डीपी है वो गायब हो जाएगा। तभी तो मैं आप सभी को ये दिखा पाऊँगा कि ये एप्लीकेशन कितना काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे इस चैनल के ऊपर जो भी वीडियो आएंगी वो रियल आएंगी, कोई भी फेक और फालतू का नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप सभी देख पा रहे होंगे कि मैंने पहले फ़ोन से बीच वाले फ़ोन को ब्लॉक कर दिया और इसके फ़ोन से जो डीपी है वो गायब हो चुका है। लेकिन जो तीसरा फ़ोन है उसमें इस फ़ोन का जो पहला फ़ोन है उसका डीपी दिख रहा है। तो अब मैं क्या करूँगा कि मेरा जो फ़ोन ब्लॉक हुआ है यानी कि मिडिल वाला, उसमें मैं अपना ट्रिक लगाऊंगा और यही ट्रिक आपको भी लगाना है, तब जाकर आप किसी भी ब्लॉकेड पर्सन का डीपी और Last Seen देख पाओगे। तो आपको करना क्या है, इस फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और इस ऐप का डाउनलोड लिंक मैंने आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो वही एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जो मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हूं। अब इस ऐप को ओपन करना है, ऊपर में आपको एक प्लस का आइकन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जिसने आपको ब्लॉक किया है या फिर जिसका आप डीपी Last Seen Online देखना चाहते हो उसका नंबर यहाँ पे डाल लो, प्लस नाइन वन लगाकर और उसका नाम एंटर करने के बाद ओके पे क्लिक कर दो। और अब यहाँ पे देख सकते हो कि उसका प्रोफाइल इस ऐप के अंदर आ चुका है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करोगे, एक से दो सेकेंड, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेकेंड का वेट करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि उस बंदे का जिसने आपको ब्लॉक किया था उसका डीपी यहाँ पे दिखने लगा। तो देख सकते हैं कि जो डीपी मेरे तीसरे फ़ोन में दिख रहा है वही डीपी मेरा मिडिल वाला फ़ोन के अंदर दिखने लगा। अब यहाँ पे आप एक चीज़ और नोटिस करिएगा कि यहाँ पे वो तीसरे फ़ोन के अंदर Online दिख रहा है, तो वही चीज़ दूसरे फ़ोन के अंदर भी यहाँ पे Online दिखने लगा। और जब आप सभी इस प्रोफाइल पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे उसका पूरा डिटेल आ जाएगा कि वो कब Online आया, कब ऑफलाइन गया, कितने देर तक रुका, सब कुछ आप देख सकते हो। इतना ही नहीं, अगर ये अब नया डीपी लगाएगा और फिर जाकर तीसरे फ़ोन में अपडेट हो गया लेकिन दूसरे में अपडेट नहीं हुआ, तो आपको करना क्या है कि आपको उस ऐप को रिसेंट से क्लोज कर देना है, फिर ओपन करना है और उसके बाद आपके मिडिल वाले फ़ोन में भी नया डीपी अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे अब इम्पॉर्टेंट बात पे हम आते हैं। जो यहाँ पे आप डीपी देख रहे हैं वो छोटा साइज में दिख रहा होगा और इतना ही साइज में आपको ये डीपी दिखेगा भी। लेकिन यहाँ पे एक और कंडीशन लागू होता है खास करके डीपी के लिए। अगर आप उसका डीपी देखना चाहते हो तो जो सामने वाले ने आपको ब्लॉक किया है उसका प्रोफाइल पिक्चर का जो सेटिंग होगा वो अगर एवरी वन पे रहेगा तभी ये ट्रिक काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। तो अब दोस्तों आप सभी इस वीडियो के माध्यम से सब कुछ सीख चुके होंगे कि हम ब्लॉकेड नंबर का Online Last Seen DP कैसे देख सकते हैं। और ये वीडियो जो मैंने आप सभी को बनाया वो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया हूं, ताकि आप सभी ये चीज़ सीख सको कि ये भी करना पॉसिबल है, लेकिन उसी के साथ जो आपका खास हो और ज़्यादा ज़रूरत हो आपको। तो बस दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप सभी इस वीडियो से कुछ नया सीखे होंगे। इस वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो यार सब्सक्राइब कर लेना और घंटी को ऑन करना मत भूलना।